हेलो दोस्तों, आज हम लोग प्राचीन भारत का इतिहास का पहला चैप्टर पढ़ेंगे। देरी न करते हुए स्टार्ट करते हैं। भारत का इतिहास। उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण में समुद्र तक फैला या उपमहाद्वीपीय भारतवर्ष के नाम से जाना जाता है, जिसे महाकाव्य तथा पुराणों में भारतवर्ष अर्थात भरतों का देश तथा यहाँ के निवासियों को भारतीय अर्थात भरत की संतान कहा गया है। भरत एक प्राचीन कबीले का नाम था, जो प्राचीन भारतीय अपने देश को जम्बूद्वीप अर्थात जम्बू यानी जामुन वृक्षों का द्वीप कहते थे। प्राचीन ईरानी इसे सिंध नदी के नाम से जोड़ते हैं, जिसे वे सिंध न कहकर हिंदू कहते थे। पूरे पश्चिम में फैल गया और पूरे देश को इसी के नाम से जाने जाना लगा। यूनानी ने इसे इंदे और अरब ने इसे हिंद कहते थे। मध्यकाल में इस देश को हिंदुस्तान कहा जाने लगा। यह शब्द भी फारसी शब्द हिंदू से बना है। यूनानी भाषा के इंदे के आधार पर अंग्रेज इसे इंडिया कहने लगे। विंध्य की पर्वत श्रृंखला उत्तर और दक्षिण को दो भागों में बांटती है। उत्तर में इंडो यूरोपीय परिवार की भाषाएँ बोली जाती हैं तथा दक्षिण में द्रविड़ परिवार की भाषाएँ बोली जाती हैं। भारत की जनसंख्या का निर्माण जिन नस्लों के आधार से हुआ है वो हैं पाँच प्रकार के: proto Australoid, paleo Mediterranean, Caucasoid, Negroid और मंगोलॉयड। भारतीय इतिहास को अध्ययन की सुविधा की दृष्टि से इसे तीन भागों में बांटा गया है। पहला है मध्य सॉरी प्राचीन भारत, दूसरा मध्य भारत, तीसरा आधुनिक भारत। सबसे पहले इतिहास को तीन भाग में जो बांटने का फ्रेज आता है वो जर्मन के इतिहासकार क्रिस्टोफ सेलियरस हैं को जाता है। प्राचीन भारत प्राचीन भारत इतिहास के स्रोत चार स्रोतों में से जाना जाता है प्राचीन भारत को। पहला धर्म ग्रंथ के आधार पर, ऐतिहासिक ग्रंथ के आधार पर, विदेशियों का विवरण के आधार पर, पुरातत्व संबंधित साक्ष्य के आधार पर। तो पहला हम लोग पढ़ते हैं धर्म ग्रंथ एवं ऐतिहासिक ग्रंथ से मिलने वाली कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ। जैसे भारत का सबसे प्राचीन धर्म ग्रंथ वेद है और इसके रचयिता महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेद व्यास हैं।
वेद वसुधैव कुटुंबकम का उपदेश देता है। वेदों को नित्य तथा अपौरुषेय मानती है। वेद चार प्रकार के होते हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद एवं अथर्ववेद। इन चार वेदों को संहिता कहा गया है। ऋग्वेद, पहले नंबर पर ऋग्वेद आता है। ऋग्वेद के क्रमबद्ध ज्ञान के संग्रह को ही ऋग्वेद कहा जाता है। इसमें दस मंडल हैं, एक हजार अट्ठाईस सूक्त हैं एवं दस हजार चार सौ बासठ ऋचाएँ हैं। इस वेद की ऋचाओं को पढ़ने वाले ऋषि को होत्र कहते हैं और इस इस वेद से राजनीतिक प्रणाली, इतिहास एवं ईश्वर की महिमा के बारे में जानकारी मिलती है। विश्वामित्र द्वारा रचित ऋग्वेद के तीसरे मंडल में सूर्य देवता सावित्री को समर्पित प्रसिद्ध गायत्री मंत्र है। इसके नौवें मंडल में देवता सोम का उल्लेख मिलता है। इसके आठवें मंडल में हस्तलिखित ऋचाओं को खिल कहा जाता है। चतुर्वर्ण समाज की कल्पना का स्रोत ऋग्वेद के दसवें मंडल में वर्णित पुरुष सूक्त है, जिनसे, जिसके अनुसार चार वर्ण में पुरुष विभक्त है। पहला ब्राह्मण, दूसरा क्षत्रिय, तीसरा वैश्य, चौथा शूद्र। पुरुष ब्रह्मा के क्रमशः अनुसार बताया गया है। मुख, भुजाओं, जांघों और चरणों। ब्राह्मण भुजा मुख के आधार पे और जो क्षत्रिय हैं भुजाओं के आधार पे, वैश्य हैं जांघों के आधार पे, शूद्र हैं चरणों से उत्पन्न हुए हैं। धर्मसूत्र चार प्रमुख जातियों में विभक्त हैं। ऋग्वेद के कई परिच्छेदों में प्रयुक्त अधन्य शब्द का संबंध गाय से है। वर्तमान में प्रचलित ग्रेगोरियन कैलेंडर ईसाई धर्मगुरु ईसा मसीह के जन्म पर आधारित है। इस मसीह के जन्म से पहले ईसा पूर्व कहा जाता था। ईसा पूर्व में वर्षों की गिनती उल्टी दिशा में होती थी। जैसे महात्मा बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में एवं मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था। यानी ईसा मसीह के जन्म के पाँच सौ तिरसठ पूर्व महात्मा बुद्ध का जन्म एवं चार सौ तिरासी ईसा पूर्व महात्मा जी का मृत्यु हुआ था। ईसा मसीह के जन्म तिथि से आरंभ हुआ सन ईस्वी सन कहलाता है।
इसके लिए संक्षेप में ई लिखा जाता है। ई को लैटिन भाषा के शब्द एडी में भी लिखा जा सकता है। लैटिन भाषा के शब्द में एडी भी लिखा जा सकता है। एडी यानी एनो डोमिनी, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है in the year of Lord Jesus. Vincent Arthur Smith के ने प्राचीन भारत का पहला सुव्यवस्थित इतिहास अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंडिया 1904 में तैयार किया था। इस पुस्तक के एक तिहाई भाग में केवल सिकंदर के आक्रमण का ही वर्णन है। अब अगला स्टेप, वामनावतार के तीन पगों के आख्यान का प्राचीनतम स्रोत ऋग्वेद में मिलता है। ऋग्वेद में इंद्र के लिए ढाई सौ तथा अग्नि के लिए दो सौ ऋचाओं की रचना की गई है। प्राचीन इतिहास के साधन के रूप में वैदिक साहित्य में ऋग्वेद के बाद शतपथ ब्राह्मण का स्थान आता है। अब दूसरा वेद आता है यजुर्वेद। सस्वर पाठ के लिए मंत्रों तथा बलि के समय अनुपालन के लिए नियमों का संकलन यजुर्वेद कहलाता है। इसके पाठकर्ता को अधुर्व कहते हैं। यजुर्वेद में यज्ञों के नियमों एवं विधि विधानों का संकलन मिलता है। इसमें बलिदान का विधि का भी वर्णन है। यह एक ऐसा वेद है जो गद्य और पद्य दोनों में है। अब तीसरा वेद आता है सामवेद। साम का शाब्दिक अर्थ होता है गान। इस वेद में मुख्यतः यज्ञों के अवसर पर गाए जाने वाले ऋचाओं यानी मंत्रों, ऋचा मतलब मंत्र होते हैं, मंत्रों का संकलन पढ़ने वाले मंत्रों को उद्धृत कहते हैं। इसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है। इसमें ए अठारह सौ दस सूक्त हैं जो हमेशा ऋग्वेद से लिए गए हैं। इसे भारतीय संगीत का जनक भी कहा जाता है सामवेद को। यजुर्वेद तथा सामवेद में किसी भी विशिष्ट ऐतिहासिक घटना का वर्णन नहीं मिलता है। अतः अथर्व अथर्ववेद अथर्व ऋषि द्वारा रचित इस वेद में कुल सात सौ इकतीस मंत्र तथा लगभग छह हजार पद्य हैं। इसके कुछ मंत्र ऋग्वैदिक मंत्रों से भी प्रा, प्राचीन हैं। औषधों का उल्लेख सबसे पहले अथर्ववेद में मिलता है। ऐतिहासिक दृष्टि से अथर्ववेद का महत्व सामान्य मनुष्य के विचारों तथा अंधविश्वासों का विवरण मिलता है।
इसमें मानव जीवन के सभी पक्षों जैसे गृह निर्माण, कृषि की उन्नति, व्यापारिक मार्गों का गहन यानी खोज, रोग निवारण, विवाह तथा प्रणय गीतों, राजभक्ति, राजा का चुनाव, बहुत सी चीज़ों का इसमें विवरण मिलता है। कुछ मंत्रों में जादू टोने का भी वर्णन है। अथर्ववेद में परीक्षित को कुरुओं का राजा कहा गया है तथा कुरु देश की समृद्धि का अच्छा चित्रण मिलता है। इसमें सभा एवं समिति को प्रजापति की दो पुत्रियाँ कहा गया है। वेदों की भी कई शाखाएँ हैं, जैसे कि सकाल शाखा ऋग्वेद से जुड़ी हुई एकमात्र जीवित शाखा है। यजुर्वेद को शुक्ल यजुर्वेद और कृष्ण यजुर्वेद को दो शाखाओं में बांटा गया है, जैसे मंद, निंद और कर्ण। शुक्ल यजुर्वेद अथवा वाजसनेय संहिता की शाखाएँ हैं। कृष्ण यजुर्वेद से जुड़ी शाखाएँ काठक, कड़ीठल, मैत्रायणी और तैत्तिरीय हैं। कौथुम और रामायणीय एवं जैमिनीय या तलौकार सामवेद की शाखाएँ हैं। अथर्ववेद की शाखाएँ शौनक और पैप्पलाद हैं। सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद है और सबसे बाद का वेद अथर्ववेद है। अब हमारा अगला टॉपिक आता है ब्राह्मण, आर्यक तथा उपनिषद, तीनों एक ही साथ हैं। संहिता के बाद ब्राह्मणों, आर्यकों तथा उपनिषदों का स्थान मिलता है। ब्राह्मण ग्रंथ वैदिक साहित्यों के व्याख्या करने के लिए गद्य में लिखे गए हैं। जैसे वेद जो हैं, जैसे ऋग्वेद है, ब्राह्मण ग्रंथ ऐतरेय या वा कौफी कौशितकी, यजुर्वेद तैत्तिरीय व शतपथ, सामवेद पंचविश, अथर्ववेद गोपथ। इन ब्राह्मण ग्रंथों से हमें परीक्षित के बाद और बिंबिसार के पूर्व की घटनाओं का ज्ञान प्राप्त होता है। ऐतरेय में राज्याभिषेक के नियम एवं कुछ राजाओं के नाम दिए गए हैं। शतपथ में गंधार, शल्य, कैकेय, कुरु, पंचाल, कोसल, विदेह आदि राजाओं का उल्लेख मिलता है। वैदिक साहित्य में ऋग्वेद के बाद शतपथ ब्राह्मण का स्थान आता है। आर्यक में यज्ञ से जुड़े कर्मकांडों की दार्शनिक और प्रतीकात्मक अभिव्यक्ति है।
उपनिषदों की संख्या 108 है, जिसमें से तेरह को मूलभूत उपनिषदों की श्रेणी में रखा गया है। इसमें यज्ञ से जुड़े दार्शनिक विचार, शरीर, ब्राह्मण, सॉरी ब्रह्मांड, आत्मा तथा ब्रह्मा की व्याख्या की गई है। स्त्री की सर्वाधिक गिरी हुई स्थिति मैत्रेयनी संहिता से प्राप्त होती है, जिसमें जुआ और शराब की भांति स्त्री को पुरुष का तीसरा मुख्य दोष बताया गया है। शतपथ ब्राह्मण में स्त्री को पुरुष की अर्धांगिनी कहा गया है। जबालोपनिषद में चारों आश्रम का उल्लेख मिलता है। स्मृति ग्रंथों में सबसे प्राचीन एवं प्रमाणिक मनुस्मृति मानी जाती है। यह शुंग काल का मानक ग्रंथ है। नारद स्मृति गुप्त युग के विषय में जानकारी देती है। अब वेदांग एवं सूत्र। वे, वेद वेदों को छह वेदांग वेदों को भली भांति समझने के लिए छह वेदांगों की रचना की गई है। पहला है शिक्षा, जिसका मतलब होता है शुद्ध उच्चारण शास्त्र। कल्प, जिसका मतलब होता है कर्मकांडीय विधि। निरुक्त, जिसका मतलब होता है शब्दों की व्युत्पत्ति का शास्त्र। व्याकरण, छंद एवं ज्योतिष। सूत्रों में गौतम धर्म सूत्र सबसे प्राचीन माना गया है। अब आते हैं पुराण, अगला टॉपिक है। भारतीय ऐतिहासिक कथाओं का सबसे अच्छा विवरण पुराणों में मिलता है। इसके रचयिता लोमहर्ष अथवा इनके पुत्र उग्रश्रवा माने जाते हैं। इनकी संख्या 18 है, जिनमें से केवल पाँच ही जो हैं इम्पोर्टेंट है, जैसे मत्स्य हो गया, मत्स्य पुराण, वायु पुराण, विष्णु पुराण, ब्राह्मण पुराण एवं भागवत में ही राजाओं की वंशावली पाई जाती है। पुराणों में मत्स्य पुराण सबसे प्राचीन एवं प्रमाणिक है। विष्णु पुराण है मौर्य वंश से संबंधित, मत्स्य पुराण है आंध्र सातवाहन वंश से संबंधित, वायु पुराण है गुप्त वंश से संबंधित। अधिकतर पुराण सरल संस्कृत श्लोक में लिखे गए हैं। स्त्रियाँ तथा शूद्र जिन्हें वेद पढ़ने की अनुमति नहीं थी, वे भी पुराण सुन सकते थे। पढ़ नहीं सकते लेकिन सुन सकते हैं। पुराणों का पाठ पुजारी मंदिरों में किया करते थे। सामाजिक एवं सांस्कृतिक दृष्टि से अग्नि पुराण का काफी महत्व है, जिसमें राजतंत्र के साथ साथ कृषि संबंधित विवरण भी दिया गया है। अगला टॉपिक है बौद्ध, जैन एवं अन्य साहित्य। जातक में बुद्ध के पुनर्जन्म की कहानी वर्णित है। हीनयान का प्रमुख ग्रंथ कथावस्तु है, जिसमें महात्मा बुद्ध के जीवन चरित्र की कथाएँ वर्णित हैं।
जैन साहित्य को आगम कहा जाता है। जैन धर्म का प्रारंभिक इतिहास कल्पसूत्र से ज्ञात होता है। जैन ग्रंथ भगवती सूत्र में महावीर के जीवन से जुड़ी हुई चीज़ें तथा अन्य समकालिकों के साथ उनके संबंधों का विवरण मिलता है। अर्थशास्त्र के लेखक चाणक्य हैं। यह पंद्रह अधिकरणों एवं 180 प्रकरणों में विभाजित हैं। इसमें मौर्यकालीन इतिहास की जानकारी प्राप्त होती है। संस्कृत साहित्य में ऐतिहासिक घटनाओं को क्रमबद्ध लिखने का सबसे पहले प्रयास कल्हण के द्वारा किया गया। कल्हण द्वारा रचित पुस्तक राजतरंगिणी, जिसका मतलब होता है राजाओं की नदी है। इस ग्रंथ में आठ सर्ग हैं जिन्हें तरंगों की संज्ञा दी गई है। इसमें शुरू से लेकर बारहवीं तक, बार शुरू से लेकर के माना प्रारंभ से लेकर के बारहवीं सदी तक के कश्मीर के शासकों का वर्णन मिलता है। अरबों की सिंध विजय का वृत्तांत चचनामा के लेखक अली अहमद में सुरक्षित है, मतलब चचनामा में सुरक्षित है। अष्टाध्यायी यानी कि इसका मतलब है कि संस्कृत भाषा के व्याकरण की प्रथम पुस्तक के लेखक पाणिनि हैं। इसमें सबसे पहले इतिहास तथा मौर्ययुगीन राजनीति के बारे में जानकारी मिलती है। अष्टाध्यायी में पहली बार लिपि शब्द का प्रयोग किया गया है। कात्यायन की गार्गी संहिता एक ज्योतिष ग्रंथ है, फिर भी इसमें भारत पर होने वाले यमन आक्रमण का उल्लेख मिलता है। पतंजलि पुष्यमित्र शुंग के पुरोहित थे। इनके महाभाष्य से शुंगों के इतिहास का पता चलता है। अब हमारा अगला टॉपिक होता है विदेशी यात्रियों से मिलने वाले प्रमुख जानकारियाँ। पहले यूनानी रोमन, पहले हैं जो यूनानी टेसियस, यह ईरान का राजवैद्य था। दूसरा हेरोडोटस, इसे इतिहास का पिता कहा जाता है। इसने अपनी पुस्तक हिस्टोरिका में पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व के भारत फरास, जो कि अभी ईरान बोला जाता है, के संबंध में वर्णन किया है। दूसरा, सिकंदर के समकालीन आने वाले लेखकों में निर्याकस, आने सिक्र सिक्रेटस तथा अरिस्टोबुलस के विवरण अधिक प्रमाणिक एवं विश्वसनीय हैं। मेगस्थनीज यह सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था जो चंद्रमुक्त चंद्रमौ चंद्रगुप्त मौर्य के राजदरबार में आया था। इसने अपनी पुस्तक इंडिका में मौर्य युगीन समाज एवं संस्कृति के विषय में लिखा है। डाइमेकस यह सीरिया नरेश अंतियोकस का राजदूत था, जो बिंदुसार के राजदरबार में आया था। इसका विवरण मौर्य युग के से संबंधित मिलता है। डायोनिसियस या मिस्र नरेश टालमी फिलेडेल्फस का राजदूत था, जो अशोक के राजदरबार में आया था। टालमी इसने दूसरी शताब्दी में भारत का भूगोल नामक पुस्तक लिखी। पिपलिनी इसने प्रथम शताब्दी में नेचुरल हिस्ट्री नामक पुस्तक लिखी। Periplus of the Erythraean Sea इस पुस्तक के बारे में करीब अस्सी ईसा पूर्व में हिंद महासागर की यात्रा पर आया था। इसने उस समय भारत के बंदरगाहों तथा व्यापारिक वस्तुओं के बारे में जानकारी दी थी। अगला स्टेप आता है चीनी लेखक। चीनी लेखक में पहले नंबर पर फाहियान आते हैं। यह चीनी यात्री गुप्त नरेश चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में आया था। इसने अपने विवरण में मध्य प्रदेश के समाज एवं सॉरी समाज एवं संस्कृति के बारे में वर्णन करता है। इसने एमपी के जनता को सुखी एवं समृद्ध बताया है और चौदह वर्षों तक भारत में रहा है। संयुगन ये 518 ईसा में भारत आया। इसने अपने तीन वर्षों की यात्रा में बौद्ध धर्म की प्राप्तियाँ एकत्रित की, कुछ जानकारियाँ हासिल की। हेनसांग तीसरा नंबर पे हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। हेनसांग छः सौ उनतीस ईसा में चीन से भारतवर्ष के लिए प्रस्थान किया और लगभग एक वर्ष की यात्रा के बाद सबसे पहले यह भारतीय राज्य कपिसा पहुँचा। भारत में पंद्रह वर्षों तक ठहर कर 645 ईसा में चीन लौट गया। बिहार में नालंदा जिला में स्थित नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन करने तथा भारत में बौद्ध ग्रंथों को एकत्र कर ले जाने के लिए आया था। इसका भ्रमण वृत्तांत मैंने सी यू की नाम से प्रसिद्ध है, जिसमें एक सौ अड़तीस देशों का विवरण मिलता है। इसने हर्षकालीन समाज, धर्म तथा राजनीति के बारे में वर्णन किया है। इसके अनुसार सिंध का राजा शूद्र था। हेनसांग ने बुद्ध की प्रतिमा के साथ साथ सूर्य और शिव की प्रतिमाओं का भी पूजन किया था। हेनसांग के अध्ययन के समय नालंदा विश्वविद्यालय के कुलपति आचार्य शीलभद्र थे। यह विश्वविद्यालय बौद्ध दर्शन के लिए प्रसिद्ध था।
चौथा एवं अंतिम चीनी लेखक इत्सिंग था। यह सातवीं शताब्दी के अंत में भारत आया। इसने अपने विवरण में नालंदा विश्वविद्यालय, विक्रमा सॉरी विक्रमशिला विश्वविद्यालय तथा अपने समय के भारत का वर्णन किया। अब तीसरे नंबर पे आता है अरबी लेखक। अरबी लेखक में सबसे पहले अल्बरूनी, यह महमूद गजनवी के साथ भारत आया। अल्बरूनी ख्वारिज्म व खीव, जो आधुनिक में तुर्क तुर्कमेनिस्तान का रहने वाला था। अरबी में लिखी गई पुस्तक किताब उल हिंद या तहकीक ए हिंद, यानी कि भारत की खोज का स्रोत है इसमें। यह एक विस्तृत ग्रंथ है जो धर्म और दर्शन, त्योहारों, खगोल विज्ञान, कीमिया, रीति रिवाजों तथा प्रथाओं एवं सामाजिक जीवन के बारे में विवरण मिलता है। दूसरा आता है अरबी लेखक इब्न बतूता। इसके द्वारा अरबी भाषा में लिखा गया उसका यात्रा वृत्तांत, जिसे रहला कहा जाता है, चौदहवीं शताब्दी में भारतीय उपमहाद्वीप के सामाजिक तथा सांस्कृतिक जीवन के विषय में बहुत ही मा, अधिक मात्रा में रोचक जानकारियाँ देता है। एक सौ तैंतीस ईसा में दिल्ली पहुँचने पर इसकी विद्वानता से प्रभावित होकर सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक ने उसे दिल्ली का काजी या न्यायाधीश नियुक्त किया। अब चौथा एवं अंतिम आता है डी अन्य लेखक, जैसे तारानाथ, ये एक तिब्बती लेखक थे। इसने कंग्यूर तथा तंग्यूर नामक ग्रंथ की रचना की। इनसे भारतीय इतिहास के बारे में जानकारी मिलता है। मार्को पोलो तेरहवीं शताब्दी के अंत में पांडव देश की यात्रा पर आया था। इसका विवरण पांडव इतिहास के अध्ययन के लिए उपयोगी है। भारतीय पुरातत्व शास्त्र का पितामह सर अलेक्जेंडर कनिंघम को कहा जाता है। चौदह सौ ईसा पूर्व के अभिलेख बोगाज कोई से वैदिक देवता मित्र, वरुण, इंद्र और नासत्य के नाम मिलते हैं। मध्य भारत में भागवत धर्म विकसित होने का प्रमाण यमन राजदूत होलियोडोरस के वेशनगर यानी विदिशा गरुड़ स्तंभ लेख से प्राप्त होता है। सबसे पहले भरतवर्ष का जिक्र हाथी गुफा अभिलेख में है। सबसे पहले दुर्भिक्ष का जानकारी देने वाला अभिलेख सोहगौरा अभिलेख है।
सबसे पहले भारत में होने वाले हूण आक्रमण की जानकारी भीतरी स्तंभ लेख से प्राप्त होती है। सती प्रथा का पहला लिखित साक्ष्य एरण अभिलेख शासक भानुगुप्त से प्राप्त होती है। सातवाहन राजाओं का पूरा इतिहास अनेक अभिलेखों के आधार पर लिखा गया है। रेशम बुनकर की श्रेणियों की जानकारी मंदसौर अभिलेख से प्राप्त होती है। कश्मीरी नवपाषाणिक पुरास्थल बुर्जहोम से गर्तावास मानी गड्ढा का घर, गड्ढा घर का साक्ष्य मिला। इनमें उतरने के लिए सीढ़ियाँ होती थी। यहाँ मनुष्य के साथ के साथ पालतू कुत्ते को भी दफनाया जाता था या प्रचलित था। प्राचीनतम सिक्कों को आहत सिक्के कहा जाता था। इसी को साहित्य में का कासा कासर्पण कहा गया। सबसे पहले सिक्कों पर लेख लिखने का कार्य यवन शासकों ने किया। समुद्र गुप्त की वीणा बजाती हुई मुद्रा वाले सिक्के से उसके संगीत प्रेमी होने का प्रमाण मिलता है। कुछ महत्वपूर्ण अभिलेख है, जैसे हाथी गुफा अभिलेख, कलिंग राजा खारवेल, जूनागढ़ अभिलेख, रुद्राम रुद्रदामन, नासिक अभिलेख, गौतमी बलश्री, प्रयाग स्तंभ लेख, समुद्रगुप्त, ऐहोल अभिलेख, पुलकेशी द्वितीय, मंदसौर अभिलेख, मालवा नरेश यशोवर्मन, ग्वालियर अभिलेख, प्रतिहार नरेश भोज, भित्री एवं जूनागढ़ अभिलेख, स्कंदगुप्त, देवपाड़ा अभिलेख, बंगाल शासक विजय सेन। अगला आता है अरिकमेडु से रोमन सिक्के प्राप्त हुए हैं। सबसे पहले भारत के संबंध में वर्मा स्थापित हुए। उत्तर भारत के मंदिरों की कला की शैली नागर शैली एवं दक्षिण भारत के मंदिरों की कला की शैली द्रविड़ शैली कहलाती है। दक्षिणापथ के मंदिरों के निर्माण में नागर और द्रविड़ दोनों शैलियों का प्रभाव पड़ा, अतः यह वेफर शैली कहलाती है। पंचायतन शब्द मंदिर रचना शैली से संबंधित है। एक हिंदू मंदिर तब पंचायतन शैली कहलाता है जब मुख्य मंदिर चार सहायक मंदिरों से घिरा होता है। पंचायतन मंदिर के उदाहरण में जैसे कं, कंदरिया कंदरिया महादेव मंदिर खजुराहो, ब्रह्मेश्वर मंदिर भुवनेश्वर, लक्ष्मण मंदिर खजुराहो, लिंगराज मंदिर भुवनेश्वर, दशावतार मंदिर देवगढ़ उत्तर प्रदेश और गोंडेश्वर मंदिर महाराष्ट्र। दोस्तों, अब ये चैप्टर यहीं समाप्त होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम अगला टॉपिक हम उठाएँगे। तो like, share and subscribe, press the bell icon. जय हिंद, जय भारत।